Jai hind साथियों, स्वागत है आप सभी को Freeknowledge1998 YouTube channel पर। साथियों, आप सभी के लिए Airforce में new vacancy जारी कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना। यदि आप Airforce में जाना चाहते हो या फिर आप Airforce की तैयारी कर रहे हो तो आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। आप सभी के लिए Airforce में new vacancy जारी कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना। इसका जो ऑफिशियली नोटिफिकेशन है इसकी ऑफिशियली वेबसाइट पर जारी कर दिया गया है। साथियों, आप मेरी वीडियो पर शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहिएगा। इसकी ए टू जेड पूरी जानकारी मैं आपको अपने इस वीडियो पर देने वाला हूँ। यदि दोस्तों यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो आप प्लीज़ SUBSCRIBE कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा ताकि ऐसे वीडियो के अपडेट आपको सही समय पर मिलती रहे। चलिए दोस्तों, मैं अब आपको इसकी पूरी फुल डिटेल आपको अपनी वीडियो पर दूंगा। यह रहा साथियों इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो, भारतीय वायुसेना Indian Airforce करके। ठीक है साथियों। साथियों एक आपको एक और जानकारी बता दूं, इसमें एक्स और वाई ग्रुप के लिए भर्ती निकली हुई है। ठीक है साथियों, एक्स ग्रुप एक्स ग्रुप और वाई ग्रुप के लिए अलग अलग भर्तियां निकली हुई है। ठीक है साथियों, तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन इसमें कब से होना है करके। ठीक है साथियों, आपका जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन है 22 जनवरी से स्टार्ट हो गया है साथियों, और आपका जो लास्ट डेट होने वाला है 7 फरवरी को इसका लास्ट डेट होने वाला है। ठीक है साथियों, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपका 22 जनवरी से चालू हो जाएगा और आपका जो लास्ट डेट रहेगा 7 फरवरी रहने वाला है। और साथियों, इसमें आपका एग्ज़ाम डेट भी दिया गया है, 18 अप्रैल से 22 अप्रैल तक आपका एग्ज़ाम होएगा। ठीक है साथियों, अब मैं आपको इसमें बताता हूँ, आपको मैंने आपको बता दिया हूँ कि इसका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन डेट कब से स्टार्ट होने वाला है और कब एंड होने वाला है करके। ठीक है साथियों, अब हम इसमें क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं। साथियों, आपका टेंथ प्लस ट्वेल्थ पास होना बहुत ही आवश्यक है, तभी आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। और एक और बात है साथियों, आपका ट्वेल्थ में पीसीएम ग्रुप होना बहुत ही ज़रूरी है। पीसीएम भी हो सकता है और बायोलॉजी भी आपका हो सकता है। ठीक है साथियों, ये दो ग्रुप आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। मैथ्स ग्रुप और बायो ग्रुप आपके होना बहुत ही ज़रूरी है, तभी आप इसको अप्लाई कर सकते हो। ठीक है साथियों, अब हम इसमें बात कर लेते हैं, आपका सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात रहता है दोस्तों ये Airforce की वैकेंसियों में एज का। ठीक है साथियों, इसमें एज कब से कब तक लिया गया है मैं आपको इसकी पूरी जानकारी देता हूँ। दोस्तों, आपका इसमें एज होना चाहिए 21 ईयर तक। ठीक है साथियों, यदि आप 21 ईयर के हो तो आपकी एज बहुत अच्छा है, आप Airforce की इस Vacancy को अप्लाई कर सकते हो। बट उसमें भी कुछ नियम रहता है साथियों कि इसमें कौन सी कहानी की कौन से एज से कहाँ तक काउंट किया जा रहा है, तो इसमें कुछ क्राइटेरिया रखा जाता है। दोस्तों, इसमें यदि आपकी एज सोलह जनवरी से सोलह जनवरी 2001 से उनतीस दिसंबर उनतीस दिसंबर 2004 के बीच में यदि आपकी जो एज है तो दोस्तों तभी आप अप्लाई कर सकते हो। यदि आपकी इसके बीच में यदि एज नहीं है तो आप इसको अप्लाई नहीं कर सकते। एक बार और आपको याद दिला दूं, 16 जनवरी से 2001 से उनतीस दिसंबर उनतीस दिसंबर 2004 तक यदि आपकी डेट ऑफ बर्थ है तो आप इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है साथियों, तो ये हो गई एज की बात। अब हम इसमें बात करते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। सबसे पहले हम एस ग्रुप, एक्स ग्रुप की बात करते हैं। तो दोस्तों आपका जो ट्वेल्थ में पीसीएम ग्रुप होना ज़रूरी है, जिसमें मैथमेटिक्स, फिजिक्स, इंग्लिश होना बहुत ही ज़रूरी है। और वो भी दोस्तों आपको 50% मार्क्स के साथ पास होना है, और जो इंग्लिश में आपके पचास परसेंट वो पचास परसेंट मार्क्स होना बहुत ही ज़रूरी है, तभी आप इसको अप्लाई कर सकते हो। सेकंड पोस्ट जो आपको देखने को मिलने वाली है दोस्तों वो है वाई ग्रुप की। वाई ग्रुप में दो, दो पोस्ट निकली हुई है। वाई ग्रुप में सबसे पहले I F musician trade की निकली हुई है, जिसमें दोस्तों आपका ट्वेल्थ पास होना बहुत ही ज़रूरी है, जिसमें आपका जो है सब्जेक्ट रहने रहेगा आपका, इसमें बायो सब्जेक्ट भी चल जाएगा, नहीं तो इसमें आपका भी पीसीएम ग्रुप होना बहुत ही ज़रूरी है। ठीक है साथियों, इसमें भी आपका पीसीएम ग्रुप होना बहुत ही ज़रूरी है। और दोस्तों जो आपका है इसमें आपका इंग्लिश में पचास परसेंट मार्क्स होगा, तभी आप इसको अप्लाई कर सकते हो। ठीक है साथियों, अब हम बात कर लेते हैं वाई ग्रुप की। वाई ग्रुप में दोस्तों आपका बायो होना बहुत ही ज़रूरी है, बायोलॉजी होना ज़रूरी है, और इसमें आपका जो क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ भी मांगा गया है, और आपका जो इंग्लिश में पचास परसेंट मार्क्स होना ज़रूरी है, और पूरे भी पूरे सब्जेक्ट में आपका पचास परसेंट मार्क्स होना बहुत ही ज़रूरी है। ठीक है साथियों, तो ये इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन थी। अब हम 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 बात कर लेते हैं मेडिकल की, मेडिकल स्टैंडर्ड की बात कर लेते हैं साथियों। इसमें जो आपका हाइट होना चाहिए 152.5 सेंटीमीटर हाइट आपका होना चाहिए आईएफए के लिए। ठीक है साथियों, ऑल ट्रेड के लिए भी यही होना बहुत ही आवश्यक है। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं, ये तो आईएफए की बात हो गई दोस्तों, और हम इसमें बात करते हैं फॉर टैच ट्रेड के लिए आपकी एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर हाइट होना ज़रूरी है, and for any and all state के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट आपका होना बहुत ही ज़रूरी है। तो आपके लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट है दोस्तों, आप इसको अप्लाई कर सकते हो। आपका चेस्ट जो नॉर्मल होना चाहिए, आपका नॉर्मल आपका लिया जाएगा चेस्ट, और नॉर्मल के बाद आपका फाइव प्लस फाइव इम्प्रेशन होना चाहिए। वेट आपका दोस्तों इसमें पचपन के जी दिया हुआ है, तो आपका यदि पेज पचपन के जी हो तो आप इसमें क्वालिफाई हो। ठीक है साथियों, अब हम इसमें बात कर लेते हैं, और एक इसमें बात दिया गया दोस्तों आपका टैटू नहीं होना चाहिए आपके हैंड पर। ठीक है, अब हम इसमें बात करते हैं दोस्तों नीचे, अब इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मैंने आपको बता दिया हूँ, और नीचे साइड आपको दिया पेज वन में आपका रिटर्न एग्जामिनेशन होगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं पेज वन में आपका रिटर्न एग्जामिनेशन होना है। पहले हम बात कर लेते हैं ग्रुप एक्स ट्रेड की। तो दोस्तों इसमें आपका जो है साठ मिनट के लिए आपका पेपर होगा, साठ मिनट तक आपको टाइम दिया जाएगा, और इसमें आपका जो क्या-क्या पूछा जाएगा, इंग्लिश, फिजिक्स और मैथमेटिक्स आपका पूछे जाएगा। ठीक है साथियों, अब हम बात कर लेते हैं वाई ट्रेड के लिए जो I F A musician से निकली हुई है, उसमें आपको पैंतालीस मिनट दिए जाएंगे, और आप में उसमें आपका जो सिलेबस होगा इंग्लिश रहेगा, रीजनिंग एंड जनरल अवेयरनेस रहेगा। ठीक है साथियों, अब हम बात कर ले करते हैं वाई ग्रुप के लिए। वाई ग्रुप में आपको पचासी, बहुत एक्स वाई दोनों ग्रुप के लिए है, बहुत ये देखिए साथियों आपको दिख रहा होगा, दोनों ग्रुप के लिए यदि आप अप्लाई कर सकते हो तो पचासी मिनट आपको दिए जाएंगे। आपका जो सिलेबस रहेगा इंग्लिश, फिजिक्स, मैथमेटिक्स और रीजनिंग एंड जनरल अवेयरनेस रहने वाला है। ठीक है साथियों, तो ये था। अब इसमें हम बता देते हैं माइनस मार्किंग है या नहीं। सबसे पहले दोस्तों आपका वन मार्क्स के लिए एवरी वन वन आंसर के लिए आपका वन मार्क्स रहने वाला है। और इसमें nil zero marks of attempt question, आप यदि अटैम्प्ट नहीं करोगे तो आपको कोई अंक नहीं कटेगा। इसमें माइनस मार्क रहने वाली है जीरो पॉइंट टू फाइव के। ठीक है साथियों, इसकी माइनस मार्क आपकी रहने वाली है। पेज सेकंड में दोस्तों आपका सब कुछ टेस्ट किया जाएगा कि आपका क्या ई सी जी और वगैरह वगैरह इसमें टेस्ट किया जाएगा, आपके डॉक्यूमेंट्स चेक किए जाएंगे। ठीक है, तो ये था आपका पेज वन। और पेज सेकंड में दोस्तों आपका मेडिकल होने वाला है। मेडिकल एग्जामिनेशन, ये देखिए इसमें मेडिकल आपका चेक किया जाएगा, आपका सब कुछ चेक किया जाएगा, इसमें ब्लड हीमोग्लोबिन इसमें सब चेक किया जाता है साथियों। ठीक है, तो ये पूरी इन्फॉर्मेशन थी दोस्तों, आपको मैंने बता दिया हूँ। एक बार और आपको याद दिला दूँ, आपको बता दूँ कि सबसे आपका ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है बाईस जनवरी से और लास्ट डेट आपका सात फरवरी रहने वाला है। ठीक है साथियों, एक और आपके बहुत अच्छी सूचना दे दूँ दोस्तों, मैंने इसका एक बार एग्ज़ाम दिया हुआ हूँ दोस्तों। मैंने इसका एक्स वाई दोनों ग्रुप से पेपर डाला था, वैकेंसी करा डाला था, उसका पोस्ट है एक्स वाई दोनों चुला था मैंने, बहुत दोनों था। साथ ही इसमें आपको एक बहुत अच्छी सलाह देता हूँ, यदि आपका कुछ ज़्यादा, आप ज़्यादा ही टैलेंटेड है तो आप एक्स वाई दोनों ग्रुप में भरिए। ये दोस्तों आपको लगता है कि आपका रीजनिंग और जनरल जनरल अवेयर बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो दोस्तों मैं आपको सलाह दूंगा वाई ग्रुप से आप इस वैकेंसी को अप्लाई करिए, क्योंकि दोस्तों वाई ग्रुप में बहुत ईजी पेपर देखने को मिलता है रीजनिंग का और जनरल अवेयरनेस का और इंग्लिश का, सिर्फ इसी का रहता है दोस्तों। यदि आपका ट्वेल्थ में फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ यदि अच्छा है तो आप एक्स ग्रुप से ही अप्लाई कर सकते हो। एक्स ग्रुप एयरमैन ग्रुप की भर्तियाँ होती है। वाई ग्रुप में दोस्तों यदि आपका रीजनिंग और रीजनिंग और आपका दोस्तों जनरल अवेयरनेस और जीके बहुत ही स्ट्रॉन्ग है तो आप वाई ग्रुप से अप्लाई करिए, क्योंकि वाई ग्रुप का पेपर आपको बहुत ईजी देखने को मिलता है। ठीक है साथियों, तो ये पूरी जानकारी मैंने अपनी वीडियो पर आपको दे दिया हूँ। यदि आप कमेंट करेंगे कि आपको इसका पेपर भी चाहिए तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में आपके इसके पेपर की ऊपर बना के ला के आपको दे दे सकता हूँ। ठीक है साथियों, यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम हमारे चैनल पर गवर्नमेंट जॉब की अपडेट और इंडियन आर्मी की बहाली और इंपॉर्टेंट न्यूज़ के पेपर लेकर आते रहते हैं और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर हम अपने चैनल पर आते रहते हैं। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो का अपडेट आपको सही समय पर मिलती रहे। Jai hind.